इसे बनाना बहुत ही आसान है इसके लिए आपको सुके मटर लेने हैं सबसे पहले मटर को अच्चे से साप कर लेंगे मटर के अंदर अगर कच्रा या कंकड कुछ हो तो आप इसको निकाल दो ले अब इसमें पानी डाल देंगे इसे 2-3 भार अच्चे से दोकर साप करेंगे अगर बचा होगा कोई भी कच्रा होगा थो इस तरीके से निकाल लेंगे तो आप हुआ इस तरीके से शीधो करा लेना है तो आप इस तरीके से आसानी से कर्पी भी बना कर तैयार तरीके से dirhank इसकी सि até 13 बार इसाप कर लेंगे दोकर इसके दोब़कर उसनाइशगफिते Split इस साप कर लेंगे इसमे साप पानी डालाई राद बर लिए भीगो सब्रूं कर रख दकर रात भर रखने से नंगर पूल कर त्यार करेंगी ने लाव यह साइज में डूगना तुरिया है मत्र को अच्चे सवकाना विस में देवाल पानी नहीं नहीं आप चाहो तो इसको थोड़ी देर के लिए धूब में रख सकते हो जल्दी सूख जाएंगे तो सारे मटर को इस तरीके से तयार कर लेंगे देखो कोई भी काम करने में थोड़ी सी मेनत तो आपको करने ही पड़ेगी तो इसमें कुछ जादा भी मेनत नहीं है और हम बच्छों के लिए इतना तो करी सकते हैं अब इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है बस इसको तलकर तैयार कर लेंगे फिर तोड़े से मसाले मिलाएंगे वो नमकिन तैयार है तो चलते हैं गेस की तरब इसे तलकर तैयार करेंगे इसके लिए मैंने कड़ाई में पहले ही तेल गरम होने के लिए रख दिया था तो त तेल को पहले अच्छे से गरम होने देना है आप इसमें थोड़े से मट्र डाल कर चेक कर सकते हो आपको पहले तेल को अच्छे से गरम कर लेना है पिर आज को मीडियम रखना है तो आप देख सकते हो तेल अच्छे से गरम है इसमें मट्र डाल देंगे तो ध्यान रहे मट्र को एक साथ नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके इसमें मट्र डाल देंगे मट्र को तलते समय आपको अपनी सेटी का ध्यान रखना होगा तो बीच में एक दो बार आपको इसको हिलाना भी है तो मटर को तलते समय आपको 2-3 मिन्ट का टाइम लग सकता है तो बाकी के बच्ची हुए मटर भी इसी तरीके से तल कर तैयार कर लेंगे मसाला मटर बनाने के लिए मटर को अच्छे से सुकाना जरूरी है नहीं तो यह जल्दी खराब हो जाता है तो आप वीडियो में देख सकते हो मटर तेल में उपर तेलने लगेगा तब इसे बाहर निकालना है आप चाहो तो मटर को तोड़ कर भी देख सकते हो अगर कर तोड़ने पर मटर अच्छे से भिकरता है तो यह तयार है कि कि आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा क्योंकि यह उचलकर उपर भी आते हैं तो मटर तयार है इसे मसाला मटर बनाने के लिए इसमें थोड़ा से मसाले डालने हैं तो स्वात के नुसार इसमें नमक डाल देंगे थोड़ा सा काला नमक डालेंगे अगर नहीं हो तो सेंदर नमक भी डाल सकते हो हम चूर पाउडर डाल देंगे इसकी जगे चाट मसाला भी डाल सकते हैं सुआत के नुशा लाल मिल्च डाल दे मसाले को अच्छे से मिला देंगे हमारे मसाला मटर बनकर तयार है बहुती बढ़िया नमकीन बनकर तयार है जो बच्चों को तो बहुती ज़्यादा पसंद आने कर देंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आ है तो इसे लाइक करना और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो मिलती हूँ एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद